Hello everyone, this is Nilopher Neha Khan and welcome to our YouTube channel Shikshaalaya. तो आज हम बात करेंगे DSSSB के बारे में, यानी कि DSSSB के रिज़ल्ट के, यानी कि फ़ाइनल आंसर की के बारे में बात करेंगे, जो कि अलग-अलग पोस्ट के लिए। तो बेसिकली हम बात करेंगे टीचिंग से रिलेटेड। तो जितने भी टीचिंग्स, टीचिंग से रिलेटेड फाइनल आंसर की आई हैं उनके बारे में हम बात कर लेंगे। और आप यहाँ पर ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं, ये कल का ही नोटिफिकेशन है जो कि DSSB की साइट पे डाला। और हाँ, दूसरी चीज़ ये कि जो भी नोटिफिकेशन मैं यहाँ शेयर करती हूँ वो मैं टेलीग्राम पे भी शेयर कर देती हूँ। तो अगर आप टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, ताकि मैं वहाँ पर भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप तक पहुँचाती रहती हूँ। ठीक है, तो टेलीग्राम का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। तो अब मैं आपको बता देती हूँ display of final answer key for online computer based examination for various examination as per details given below. ठीक है, तो ये हमारा DSSB के जितने भी एग्ज़ाम्स कंडक्ट हुए थे, तो हम टीचिंग से रिलेटेड बात कर लेते हैं, जो कि है हमारा असिस्टेंट टीचर, जिसका एग्ज़ाम हुआ था सात, सात मार्च को, सोलह मार्च को, बीस मार्च को, सत्ताईस मार्च को, उनतीस मार्च को और तीस मार्च को। और अभी आगे भी हैं इसमें, ठीक है, आगे देखिए, आगे तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, ठीक है, इन, इन एग्ज़ाम, इन डेज़ को भी एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, पोस्ट कोड है आपका forty seven by twenty one, ठीक है, और उसका भी आपका forty two by twenty one, ठीक है। ये प्राइमरी असिस्टेंट टीचर प्राइमरी है, ये भी है असिस्टेंट टीचर प्राइमरी। ठीक है, अब यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपकी फ़ाइनल आंसर की आ चुकी हैं और आप कैसे चेक करेंगे अपनी फ़ाइनल आंसर की जो भी है। ठीक है, तो मैं एक बार आपको वो बता देती हूँ ताकि आपको डिफ़िकल्टी ना हो। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें हमारी साइट के बारे में, तो D S S B dot Delhi dot gov dot in, ठीक है, ये आपकी वेबसाइट है। यहाँ पर जैसे ही आप जाएंगे, यहाँ पर स्क्रॉल कीजिएगा, स्क्रॉल करने के बाद आपको सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। Display of final answer key for online computer based examination test held on held in March. ठीक है, तो ये वाला जो सेक्शन है, और अगर आप पहले के एग्ज़ाम्स की या फिर और भी एग्ज़ाम्स की, तो यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में यहाँ पर मार्च का, फेब का दे रखा है, या मार्च का दे रखा है, या अप्रैल का दे रखा है। ठीक है, जो भी जहाँ जब भी आपका एग्ज़ाम हुआ है उस पर आप क्लिक करिएगा। तो हम मार्च वाले पे क्लिक कर लेते हैं। ठीक है, जैसे ही हम इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ एप्लीकेशन नंबर DOB जैसे ही आप डालेंगे और ये जो क्यूआर कोड है इसे जैसे ही डालेंगे तो आपकी फ़ाइनल आंसर की आपके आपके मिल जाएगी। ठीक है, तो ज़्यादा लंबा प्रोसीजर नहीं है, बस क्या डालना है आपको, आपके डीओबी और एप्लीकेशन नंबर, ठीक है। और होप सो मैंने कोशिश करी है कि आपको सारी ऑथेंटिक चीज़ें प्रोवाइड करने की, लेकिन अगर कुछ रह गया होगा तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। एज सून एज पॉसिबल मैं कोशिश करूँगी कि आपके सारे डाउट क्लियर कर सकूँ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और प्लीज़ अगर आप वीडियो देखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, क्योंकि 80% ऐसी ऑडियंस है जो कि जिन्होंने वीडियोस तो रोज़ देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रखा। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ठीक है। Thank you for watching.